सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Gendron Tech को और बेल आइकन को दबाईए ताकि लेटेस्ट वीडियो आप सबसे पहले देख पाए तो दोस्तों यहाँ पर हम देख रहे हैं अन्बॉक्सिंग एक माइक की यह एक DVR का माइक है यानि कि अगर आपके पास एक है CCTV कैमरा और आप लगाना चाते है माइक तो यहाँ पर आप यह माइक लगा सकते हैं तो इसकी एन्बॉक्सिंग हम देख रहे हैं तो यहाँ पर दोस्तों यह देख रहे हैं आप CP Plus की Audio Monitoring माइक यानि कि यह जो माइक है यह एक बहुत ही बैतरीन सा माइक है अगर आप Audio Monitor करना चाते हैं आपके CCTV कैमरा से यह एक लगबख जो गेंद होती है या जो बॉल होती है लगबख उसके आधे साइस का है और यहाँ पर आप देख पाएंगे कि कुछ तीन कनेक्शन्स यहाँ पर मौझूद है हलाकि इस वीडियो में मैं आपको यह भी बताऊँगा कि कैसे आप इन तीनो वाइस को कनेट कर सकते हैं आपके DVR के साथ और एक अच्छी खासी वाइस यानि की एक आडियो आप सुन सकते हैं आपके CCTV क्यामरा के लाइफ प्रिव्यू के वक्त इंटरनल यह आप देख पाएंगे एक छोड़ा सा माइक सेंटर में लगा हुआ है और यहाँ पर एक PCB कने और एक बकाईदा मैंने एक separate वीडियो भी बना कर रखा है जहाँ पर मैंने फुल माइक इंस्टॉलेशन आपको दिखाया है आप चाहे तो उसका जो लिंक है मैं उपर आई टैब में दे देता हूँ यहाँ पर यह मेरे पास है एक audio connector इसके जरीए आप अपने माइक को आप को connect करना है आपके RCA connector के साथ यानि कि आपके जो audio pin है उसके साथ तो यह आपको कैसे करना है कि जो white wire है इसे छील कर आपको center में attach करना है और black wire के तुरू आपको एक extra wire जोड़कर इसे earthing देना है यानि कि RCA connector पर ही यह connect होगा यहाँ पर हम देखते है इस diagram के तुरू कैसे करते है तो आपका जो camera है वो connected होगा आपके SMPS से यानि कि आपका जो power switch है उससे यहाँ पर आप क्या करेंगे कि यहाँ पर आप अपने mic को connect कर देंगे इन ही same wire connection पर कुछ इस तरह से जैसे आप diagram पर देख रहे है और यह जो white wire है यह आपको अपने RCA connector से जोड़ना है यह आप कैसे जोड़ेंगे white wire connect कर दीजे center में और black wire से आप earthing का power आप RCA में दे दीजिए और उसके बाद आप अपने RCA pin को attach कर दीजिए आपके DVR के साथ और उसके बाद आपको कुछ setting करनी होगी आपके DVR के साथ तो चलिए दोस्तों देखते है तो यहाँ पर आपके DVR कि setting में मिल जाएगा आपको बड़े आसानी से तो आप switch करे option पर camera option और यहाँ पर चले जाए encode के अंदर और यहाँ पर आपको सिर्फ दो चीज़े करनी है audio video के अंदर रहे और यहाँ पर आपको सिर्फ दो चीज़े करनी है इस check mark को आपको on करना है audio video के लिए और उसके बाद में आप अपने DVR पर यानि कि जब भी आप live preview देखेंगे अपने mobile phone पर या अपने computer पर तो आप live audio भी सुन पाएंगे सो दोस्तो CCTV camera पर हमने और भी बहुत सारे lectures बना है तो सारे lectures ज़रूर चेक करें हमारे इस channel पर और दोस्तो subscribe करें अगर आपने आप तक subscribe नहीं किया है तो और bell icon को भी ज़रूर तबाए बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों हमारे इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिन शुब हो 2000 subscribers complete होने की खुशी में हमने रखा है एक contest Contest के मताबिक किन ही 5 subscribers को मिलेंगे ये 5 किप किन ही 2 subscribers को मिलेंगे जियो के एक एक फोन किन ही 2 subscribers को मिलेंगे 1000,000 रुपए के Amazon के vouchers और किन ही 10 subscribers को मिलेंगे 100,000 रुपए के रिचार्ज Contest में पार्ट लेने के लिए आपको इस चैनल को करना है subscribe, वीडियो को like करना है, दिल चाहे, comment करे और share करना ज़रूरी नहीं है result declare होंगे 10,000 subscribers cross होने के बाद